नमस्ते। Public India के सारे दर्शकों का अभिवादन। आपसे एक आग्रह है और इसीलिए मैं व्यक्तिगत रूप से आपसे आग्रह कर रहा हूँ। 16-17 नवंबर 2024 को Lucknow के मोती महल लॉन में Awadh Conclave का आयोजन किया जा रहा है। आग्रह यह है कि Awadh Conclave को सफलतापूर्वक आयोजन के लिए धन की आवश्यकता है। हम लोग पहले इसको करते रहे हैं, दूसरे नाम से करते रहे हैं, Awadh Conclave, लोकमत सम्मान इत्यादि इत्यादि नाम से। लेकिन इस बार अलग अलग विषयों पर डिस्कशन होगा, देश के अपने अपने स्पेशलिस्ट आएंगे और इन सब के लिए मैं एक क्यूआर कोड आपको दे रहा हूँ, इससे आप ब्रोशर डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं क्या रूपरेखा है। लेकिन आपसे फिर से एक बार अपील है कि इस आयोजन को सफल बनाने के लिए थोड़ी आर्थिक मदद करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय, गोडसे मुर्दाबाद। देखिए, आज दो The Public India में मैं दो विषयों पे बात करना चाहता हूं। पहला विषय ये कि शेयर मार्केट, अमेरिका का शेयर मार्केट और भारतवर्ष का शेयर मार्केट क्या बता रहा है कि यूएसए के इलेक्शन में, क्योंकि कल उसका रिजल्ट आना है, अमेरिका के इलेक्शन में क्या होने की संभावना है और महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव में क्या होने की संभावना है, क्या रिजल्ट होने की संभावना है, ये मैं शेयर मार्केट से अंदाजा लगाने का प्रयास करता हूं। आशा है कि आप लोग सहमत होंगे, असहमत होंगे, वो अपनी टिप्पणियों से मुझे बताइएगा। नंबर एक बात तो मैं ये करना चाहता हूं। दूसरी बात मैं ये करना चाहता हूं कि जो जरांगे पाटिल ने ये निर्णय लिया है, आप लोग जानते हैं महाराष्ट्र के जो रहने वाले हैं या बाहर के लोग भी जो महाराष्ट्र की राजनीति के बारे में दिलचस्पी रखते हैं कि जरांगे पाटिल वहां पे एक बहुत बड़ी फोर्स बन के उभरे हैं और मराठा आरक्षण के लिए जो उन्होंने आंदोलन चलाया था वो ऐसा ही आंदोलन था जैसे गुजरात के अंदर आंदोलन चला था जो पाटीदार समाज के लिए आरक्षण के लिए आंदोलन चला था। तो जरांगे पाटिल एक बहुत बड़े नेता बन के उभरे थे महाराष्ट्र के अंदर। जरांगे पाटिल के बारे में जो बताया जाता है वो ये है, दो चीजें इस बिल्कुल स्पष्ट हैं। पहली चीज ये है कि उनकी लड़ाई, उनकी प्रतिद्वंदिता अजीत पवार।
और मराठवाड़ा के अंदर बहुत ज़्यादा है। मराठवाड़ा के अंदर उनका कंसंट्रेशन है, जैसे विदर्भ के अंदर दलितों का बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन है, वैसे मराठवाड़ा के अंदर मराठाओं का बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन। दूसरी बात जो जरांगे पाटिल के बारे में कही जाती है कि वो शरद पवार के बहुत क्लोज हैं। अगर वैसे तो उन्होंने ये कहा है कि वो किसी राजनीतिक दल के साथ नहीं है, लेकिन जो वहाँ के राजनीतिक विश्लेषक बताते हैं, उनकी नजदीकी अगर किसी से है तो वो शरद पवार से है। और शरद पवार भी एक बहुत बड़े मराठा नेता हैं और जरांगे पाटिल भी एक बड़े मराठा नेता बन के उभरे वहाँ पे, वहाँ की राजनीति में। जरांगे पाटिल का यह कहना है या उनके समर्थकों का यह कहना है जो बहुत बड़ी संख्या में आज की तारीख में है, जो ये समझता है कि अगर कांग्रेस ने या पहले की सरकार ने, महाविकास अघाड़ी की सरकार ने मराठाओं को आरक्षण दिया था, जो सुप्रीम कोर्ट ने स्टक डाउन कर दिया, तो इस समय जब महायुति की सरकार थी, महाराष्ट्र के अंदर भी महायुति की सरकार थी और दिल्ली के अंदर, केंद्र के अंदर भी उन्हीं की सरकार थी, माने डबल इंजन की सरकार थी। इसका मतलब यह है कि महाराष्ट्र की महायुति सरकार यह कह के पल्ला नहीं झाड़ सकती कि आरक्षण की सीमा है और सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिजेक्ट कर दिया, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आप जानते हैं कि केंद्र सरकार जो करना चाहती है वो कर लेती है, कानून पास करा लेती है। तो अगर 50 प्रतिशत रिजर्वेशन को बढ़ा दिया गया होता तो मराठाओं को आरक्षण मिल सकता था, जो राहुल गांधी कहते भी हैं कि अगर हमारी सरकार बनी या हम इसी सरकार को ये फोर्स करेंगे कि जो 50 प्रतिशत का रिजर्वेशन का कैप लगाया हुआ है उसे आगे बढ़ाया जाए, 70 परसेंट रिजर्वेशन किया जाए, जिससे कि मराठाओं को भी आरक्षण मिल सके। तो अगर केंद्र सरकार आरक्षण की सीमा को नहीं बढ़ा रही है, इसका मतलब वो मराठाओं को छलने का प्रयास कर रही है। तो मराठा समाज तो पूरी तरह से एक प्रकार से रुष्ट है। अच्छा, पिछले इलेक्शन में जो भारतीय जनता पार्टी ने किया था, जैसे बाकी स्टेट में भी किया, उत्तर प्रदेश, बिहार में भी किया, हरियाणा में भी किया, जाट बनाम नॉन जाट करने का प्रयास किया, उत्तर प्रदेश बिहार में यादव नॉन यादव करने का प्रयास किया, हिंदुओं को बांटने का प्रयास किया। महाराष्ट्र के अंदर उन्होंने बैकवर्ड्स को मराठाओं के खिलाफ खड़ा करने का प्रयास किया था।
और ओबीसी समाज भी महाराष्ट्र के अंदर अच्छी खासी संख्या में है, 25-27 परसेंट की संख्या उनकी भी है और 30-32 परसेंट की संख्या मराठाओं की भी है, तो करीब करीब इक्वली पॉइज्ड हैं। लेकिन इस बीच में महायुति सरकार ने क्या किया कि मराठाओं को कुनबियों का सर्टिफिकेट दे दिया, जो ओबीसी समाज में आते हैं, जिसके आपके नाना पटोले बड़े नेता हैं विदर्भ के। तो मराठा तो उनसे नाराज थे ही कि उनको आरक्षण नहीं मिला। अच्छा, जिन मराठाओं को कुनबियों के अंतर्गत आरक्षण दिया गया उससे ओबीसी नाराज समाज भी नाराज हो गया। छगन भुजबल भी एक बड़े ओबीसी नेता हैं और नाना पटोले भी एक बड़े ओबीसी नेता हैं। तो जो बड़ा समाज है, एक तो दलित समाज है, आदिवासी समाज है, बौद्ध समाज है, तो बौद्ध समाज, आदिवासी समाज, दलित समाज तो वैसे ही महाविकास अघाड़ी की तरफ झुका हुआ था। और अगर मराठा भी महाविकास अघाड़ी की तरफ चले जाते हैं, ओबीसी भी चले जाते हैं, तब तो फिर भारतीय जनता पार्टी महायुति के लिए बड़ी समस्या वाली स्थिति है। अच्छा, अब जरांगे पाटिल का मसला यह है कि जरांगे पाटिल ने अपनी एक फॉलोइंग बना ली क्योंकि उन्होंने एक आंदोलन चलाया और उनको एक ईमानदार संघर्षशील नेता के रूप में वहां के मराठा मानते हैं। पहले जरांगे पाटिल ने कहा कि उनकी पार्टी इलेक्शन लड़ेगी, माने जरांगे पाटिल की पार्टी कुछ लोगों को चुनाव लड़ाएगी और उन्होंने निर्णय लिया करीब 25 सीटों पे वो चुनाव लड़ाएगी। 16 सीटों पे उन्होंने नामांकन भी अपने लोगों से जमा करा दिया, दाखिल करा दिया। अच्छा, अगर जरांगे पाटिल चुनाव लड़ते तो जो पूरा मराठा वोट बैंक है, जो ज्यादातर शरद पवार और एकनाथ शिंदे के बीच में डिवाइड होता है, और एकनाथ शिंदे के साथ जरांगे पाटिल की कोई लड़ाई थी नहीं, उसके डिवाइड होने का खतरा होता, वो तीन दिशाओं में बढ़ जाता और वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट वोट होता तो उसमें शरद पवार को नुकसान हो जाता। तो हम लोग भी विश्लेषण कर रहे थे, सोच रहे थे कि अगर जरांगे पाटिल चुनाव लड़ते हैं और उनका क्योंकि समर्थन है, उनके कमिटेड वोटर्स हैं, तो उससे महाविकास अघाड़ी को ज्यादा नुकसान होगा, महायुति को कम नुकसान होगा, क्योंकि जो महायुति के समर्थन बेस है वो बेसिकली सवर्ण क्लास का है। लेकिन जरांगे पाटिल ने यहां तक कि कल तक तो यह निर्णय लिया था, भले तीन तारीख तक निर्णय लिया था कि वो नॉमिनेशन फाइल करवाएंगे, पंद्रह नॉमिनेशन फाइल भी करा दिए उन्होंने, लेकिन चार तीन तारीख को शाम को उन्होंने अचानक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि अब हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और हम किसी का सपोर्ट नहीं करेंगे। इसका मतलब यह है कि उन्होंने एक तो यह महसूस कर लिया कि केवल मराठा समाज जो तीस परसेंट है उसके आधार पर वो चुनाव नहीं जीत सकते, क्योंकि महाराष्ट्र का हरियाणा के समान उसी प्रकार का कॉन्स्टिट्यूएंट है, बिल्कुल जातिवार स्थिति है कि अगर ओबीसी, जाट, मुसलमान सब मिलके एक साथ वोट नहीं करते तो कोई जीत नहीं सकता, आदिवासी और दलित समाज।
तो अगर जरांगे पाटिल अपने कैंडिडेट खड़े करते तो उनका आंदोलन भी कमज़ोर पड़ जाता, क्योंकि उनके कैंडिडेट हार जाते, क्योंकि केवल मराठाओं के बल पे तो वो चुनाव जीत नहीं सकते, क्योंकि मराठा तीन पार्ट में चले जाते। एकनाथ शिंदे के पास चले जाते, शरद पवार के पास चले जाते, जरांगे पाटिल के पास चले जाते तो इसलिए उन्होंने अपने कैंडिडेट उन्होंने कहा हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। चुनाव नहीं लड़ेंगे तो फ़ायदा किसका होगा? मराठवाड़ा क्योंकि गढ़ है मराठाओं का, और क्योंकि मराठवाड़ा और विदर्भ में कांग्रेस बहुत ज़्यादा साथ है, और क्योंकि दलित समाज और बौद्ध समाज इन दोनों क्षेत्रों में कांग्रेस के साथ है तो मराठाओं का समर्थन शरद पवार और बाकी लोगों की वजह से अगर कांग्रेस की तरफ़ और महाविकास अघाड़ी की तरफ़ होता है तो महाविकास अघाड़ी को जरांगे पाटिल के चुनाव न लड़ने से फ़ायदा होगा। तो ये निर्णय जरांगे पाटिल का अंत समय में जब विड्रॉल की डेट आ गई है, वो जरांगे पाटिल का एक प्रकार से शरद पवार को, महाविकास अघाड़ी को एक प्रकार का भेंट है, प्रेजेंटेशन है, एक, उन्होंने एक गिफ्ट दी है महाविकास अघाड़ी। और ये अचानक निर्णय हुआ है तो महायुति जो सोच रही थी कि जरांगे पाटिल के चुनाव लड़ने की वजह से मराठा वोट में डिवीज़न होगा और उनको फ़ायदा होगा, वो सपना रह गया, क्योंकि जैसे ही पहले मैं बता चुका हूँ कि जरांगे पाटिल बेसिकली सपोर्ट शरद पवार। अच्छा इसके अलावा जो समाजवादी पार्टी का मसला है वो भी आप जानते हैं कि समाजवादी पार्टी के दो जगहों पर तो महाविकास अघाड़ी ने अपने कैंडिडेट ही नहीं खड़े किए हैं, तो बिल्कुल स्पष्ट बात है कि अबू आजमी और दूसरे जो उनके पिछली बार के सिटिंग विधायक थे, वहाँ विकास अघाड़ी ने कैंडिडेट ही नहीं खड़ा किया, वो तो समाजवादी पार्टी को सीट जा ही रही है। इसके अलावा भी तीन सीटों का मसला है जो क्योंकि मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ साढ़े बारह बजे, चार तारीख को शाम तक पता चल जाएगा कौन विड्रॉ करता है कौन नहीं विड्रॉ करता। लेकिन आशा यह है कि one to one fight, friendly fight Mahavikas Aghadi में नहीं होगी और वहाँ पे शाम तक जब सारे विड्रॉल्स हो जाएँगे उसके बाद आमने सामने की लड़ाई होगी। तो मराठाओं को एकजुट करके अगर जरांगे पाटिल ने एक प्रकार से महाविकास अघाड़ी की मदद की है, एक तो ये नोट करने वाली बात है। अच्छा, दूसरी बात करते हैं, दूसरी बात करते हैं कि शेयर मार्केट क्या कह रहा है। बाकी विश्लेषण हो रहे हैं, अमेरिका के अंदर कल रिज़ल्ट आ जाएगा, मतलब जब आप लोग सुनेंगे ये तो पाँच तारीख को सुनेंगे, शाम तक ये रिज़ल्ट आ जाएगा, पाँच तारीख को ही वहाँ रिज़ल्ट आना है। अच्छा, ये पहले ही मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार हैं, वो प्रो कैपिटलिस्ट हैं, वो राइटिस्ट हैं।
और जो कमला हैरिस हैं, जो भारतीय मूल की बिटिया हैं और बाद में वहाँ जाके बस गई, अब अपने को भारतीय मूल का नहीं कहती बल्कि अपने को ब्लैक कहती हैं, जबकि ब्राउन है वो। और वहाँ पे वो उनका लीनिंग जो है डेमोक्रेटिक पार्टी की, वो थोड़ा सेंटर टू लेफ्ट है और डोनाल्ड ट्रंप की राइट है। तो पूंजीवाद का प्रतीक है डोनाल्ड ट्रंप और समाजवाद का प्रतीक है कमला हैरिस। जैसे हिंदुस्तान के अंदर अगर राइट विंग की बात की जाए तो वो भारतीय जनता पार्टी मानी जाती है, और आज के तारीख में अगर कांग्रेस को माना जाए तो वो सेंटर टू लेफ्ट, पहले वो बिल्कुल सेंटर में थी, अब थोड़ी सी सेंटर टू लेफ्ट आ गई है। तो ये सेंटर टू लेफ्ट और राइट फोर्सेस की बीच की लड़ाई अमेरिका के अंदर भी है और भारतवर्ष के अंदर भी है। अच्छा, ये बड़ी विचित्र घटना आपने देखी होगी। जब चार तारीख को सुबह आपने शेयर मार्केट का नजरिया देखा तो आपने देखा कि अमेरिकन मार्केट्स आर अप, वो ऊपर चले गए। केवल अमेरिकन मार्केट्स ऊपर नहीं चले गए हैं, पूरा वेस्टर्न मार्केट, यूरोपियन मार्केट भी ऊपर गया है और एशियन मार्केट भी ऊपर गया है। और आश्चर्यजनक रूप से जब पूरा का पूरा इंटरनेशनल मार्केट ऊपर गया है तो भारत का शेयर मार्केट बुरी तरह से गिरा है। अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस समय तक ही करीब रिलायंस के शेयर करीब साढ़े तीन परसेंट गिर चुके हैं, अडानी के शेयर साढ़े तीन चार परसेंट गिर चुके हैं। पर आज पंद्रह बीस लाख करोड़ का शेयर मार्केट का नुकसान हो जाएगा अगर जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उसके बाद मार्केट उठ ना जाए तो। तो इसका मतलब है कि इंडिकेशन कुछ और मिल रहे हैं। <coughs> अब ये शेयर मार्केट को एनालाइज करने की कोशिश की जाए कि अमेरिकन शेयर मार्केट का बढ़ना और भारत के शेयर मार्केट का गिरना क्या बता रहा है कि अमेरिका के अंदर क्या रिजल्ट होने वाला है और भारतवर्ष में महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर क्या निष्कर्ष होने वाला है। क्योंकि ये मेरा सब्जेक्ट रहा, इस सब्जेक्ट मैंने पढ़ाया है, तो क्योंकि देखिए अगर डोनाल्ड ट्रंप जीतते हैं तो ये शेयर मार्केट के लिए पॉजिटिव स्टेप होगा, और अगर कमला हैरिस जीतती हैं तो क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूशन में, वेल डिस्ट्रीब्यूशन में विश्वास करती हैं, सोशल वेलफेयर स्कीम्स में विश्वास करती हैं, वो गरीब लोगों की तरफ ज्यादा उनका झुकाव है, ब्लैक्स की तरफ उनका ज्यादा झुकाव है, तो शेयर मार्केट के लिए नेगेटिव होगा अमेरिका में। और भारतवर्ष के अंदर अगर महाराष्ट्र का चुनाव महाविकास अघाड़ी जीत जाती है तो शेयर मार्केट के लिए नेगेटिव होगा, महायुति जीतती है तो शेयर मार्केट के लिए पॉजिटिव होगा।
अच्छा, इसकी एक और भी आगे बढ़ के बात कीजिए आप। वो ये बिल्कुल स्पष्ट है, जो बा, बाकी राजनीतिक दलों ने भी कहा और ये हम लोग विश्लेषकों का भी स्पष्ट विचार है कि महाराष्ट्र का इलेक्शन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है पूरे हिंदुस्तान की राजनीति के लिए। अगर महाराष्ट्र के इलेक्शन में महाविकास आघाड़ी जीत गई, जो अभी तक के ट्रेंड के हिसाब से लग रहा है कि वो जीत जाएगी, तो मोदी जी की सरकार भी गिर जाएगी। और अगर महाराष्ट्र के अंदर महायुति जीत गई तो मोदी जी की सरकार नहीं गिरेगी। कारण क्या है? एक कारण यह है कि नीतीश कुमार को और आंध्र प्रदेश के अंदर चंद्रबाबू नायडू को यह मैसेज मिल जाएगा कि भारतवर्ष के अंदर फिजा बदल रही है, क्योंकि Maharashtra is a very important state और सब स्टेट्स उसके आसपास लगे हुए हैं और वहां के कर्नाटका के लोग, आंध्र प्रदेश के लोग, तेलंगाना के लोग, तमिलनाडु के लोग, गुजरात के लोग महाराष्ट्र के अंदर रहते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। तो महाराष्ट्र के अंदर, मुंबई के अंदर बहुत बड़ी संख्या सारे राज्य सरकारों की है। तो ये एक इंडिकेटर होगा कि उनका रिपरकशन उनके स्टेट के अंदर क्या होगा। तो अगर महाराष्ट्र के अंदर महाविकास आघाड़ी चुनाव जीत जाती है तो चंद्रबाबू नायडू को, नीतीश कुमार को मैसेज मिल जाएगा कि इस समय भारतीय जनता पार्टी के साथ रहने से कोई फायदा नहीं है और वो इंडिया गठबंधन में वापस आने का प्रयास करेंगे और सरकार बदल जाएगी। और अगर महायुति जीत गई तो फिर तो वहां विकास आघाड़ी और इंडिया गठबंधन के लिए बहुत बड़ा सेटबैक होगा। तो इसलिए जीवन मरण का सवाल है महाराष्ट्र का इलेक्शन, और वही स्थिति झारखंड की है, लेकिन कम तर है। महाराष्ट्र की स्थिति बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक नया डेवलपमेंट हो गया है, जो development basically Bharatiya Janata party ने रणनीति के तहत उठाया था, जिससे उन्हें राजनीतिक लाभ हो, उससे उन्हें बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। उन्होंने रणनीति बनाई थी कि ये जो वक्फ बिल है, इसके माध्यम से एक तो प्रोपेगेंडा चलाया जाए कि वक्फ के मामले में, क्योंकि उर्दू का शब्द है तो लगेगा कि जैसे वक्फ ने, मुसलमानों की ट्रस्ट ने हिंदुस्तान की संपत्तियों में जबरियन कब्जा किया हुआ है। अच्छा, उनके Social Media चैनल्स ने ये चलाया भी, गोदी मीडिया ने भी चलाया, और ये भ्रांति बनाने में काफी हद तक वो कामयाब भी हो गए कि वक्फ जो है बेसिकली इसमें इलीगली जिसकी जमीन चाहते हैं वक्फ वाले ले लेते हैं। लेकिन वास्तविकता में जो मैंने विशेषज्ञों को सुना, स्कॉलर्स को सुना, लीगल एक्सपर्ट्स को सुना कि वक्फ बनाया क्यों गया था। वक्फ इसलिए बनाया गया था कि पुराने जमाने में जो जमींदार और राजा महाराजा होते थे, जैसे विनोबा भावे ने, आचार्य विनोबा भावे ने भूदान यज्ञ का शुरुआत की थी, लोगों ने अपनी जमीनें उनको दान कर दी थी। तो उन्होंने कहा था कि जो इस्लाम को मानने वाले हैं जो राजा रजवाड़े हैं और बड़े बड़े जमींदार हैं, अगर वो चाहें और ट्रस्ट के लिए, मुस्लिम आवाम के लिए, उनके गरीबों के लिए कुछ दान करना चाहते हैं तो वो अपनी ज़मीन उनको दान दे दें और वो जो संपत्ति है, वो संपत्ति फिर उनके आगे के वारिस पे नहीं ले पाएँगे, वो ज़मीन जो है ट्रस्ट की हो जाएगी, वो वक्फ ही हो जाएगी और वो केवल सोशल पर्पजेस के लिए यूज़ होगी। अगर कोई हिंदू भी मान लीजिए उस ट्रस्ट पे दान करना चाहता है तो कर सकता है, लेकिन अवैध कब्जा नहीं कर सकती वक्फ, क्योंकि अवैध कब्जा कोई भी करे, चाहे वो मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे वक्फ हो, चाहे राम जन्मभूमि हो, अगर वो करेगी तो कोर्ट के दरवाजे खुले हुए हैं और कोर्ट किसी के भी पोजीशन को नहीं छीन सकती, चाहे वो वक्फ हो, चाहे कोई भी हो। लेकिन अगर मान लीजिए मेरी ज़मीन है सौ एकड़, मैं उसको वक्फ हो या मंदिर ट्रस्ट को देना चाहता हूँ तो उसके बाद मेरे वारिस उसको नहीं ले पाएँगे। और ये होता है आज की तारीख में बहुत सारे सेठ ऐसे हैं, साहूकार ऐसे हैं जो अपनी संपत्ति किसी सोसाइटी को या ट्रस्ट को देके चले जाते हैं और विल करके चले जाते हैं, उसके बाद उनके वारिस उसमें कोई क्लेम नहीं कर सकते। उसी प्रकार से वक्त, लेकिन दिखाया ऐसा गया कि वक्त जहाँ चाहे वो कब्जा कर लेता है और इतने लाख एकड़ ज़मीन उन्होंने कब्जा की हुई है, जबकि जो हिंदू मंदिर ट्रस्ट हम लोगों के ट्रस्ट हैं, उसके अंदर भी उससे डबल ज़मीन पे उनका कब्जा है, क्योंकि वो लोगों ने दान दिया हुआ है। और जैसे काशी हिंदू विश्वविद्यालय जहाँ से मैं पढ़ा हुआ हूँ, वो भी ज़मीन, बिल्डिंग सारी हमारी लैब्स और सब कुछ, इंजीनियरिंग कॉलेज जो पूरा बीएचयू बना हुआ है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय बना हुआ है, वो भी बेसिकली दान से बना हुआ है। तो वहाँ की अगर आप हॉस्टल्स भी देखेंगे तो बड़े बड़े रजवाड़ों के, राजस्थान के रजवाड़े हैं, मौरवी है, लिमडी है, राजपूताना है, तो वो सारे इस विश्वकर्मा है, ऐसे लोग हैं जो राजा महाराजा ने अपनी जमीनें और अपनी संपत्ति और ब्लैंक चेक दे दिए थे पंडित मदन मोहन मालवीय को कि आप इस पैसे का उपयोग कीजिए और एक हिंदू विश्वविद्यालय बनाइए और अलीगढ़ के अंदर एक मुस्लिम विश्वविद्यालय भी दान दक्षिणा से बना, जिसमें हिंदू राजाओं ने भी ज़मीन दे दी और मुसलमान रजवाड़ों ने भी अपनी जमीनें दी। अब ये तो बनाया इसलिए गया था कि हिंदू मुसलमान नैरेटिव बनेगा, वक्फ के नाम पे हिंदुओं को बरगलाया जाएगा, लेकिन अब हुआ क्या, एक तो ये क्लैरिटी थोड़ी होने लगी कि वक्फ सबकी ज़मीन नहीं ले सकता, कोई अपने मन से वक्फ को आ, मुस्लिम गरीब बच्चों के लिए, क्योंकि जैसे हर धर्म के ये प्रावधान है, सिखों में प्राविधान है, मुसलमानों में प्रावधान है, हिंदुओं में प्रावधान है कि आप दान दक्षिणा कीजिए। हम लोग भी करते हैं, मुसलमान भी करते हैं, सिख भी करते हैं, कोई दशांश देता है, कोई आ, कुछ और देता है। लेकिन हुआ क्या कि इससे सबसे बड़ा खतरा जो पैदा हो गया है वो चंद्रबाबू नायडू को हो गया और नीतीश कुमार को हो गया। ये जो दांव चला था, और जेपीसी में आप जानते ही कैसे जूतम बाज़ार हुई थी पिछली बार, खून वून निकला था, लोगों के टांके लगे थे, क्योंकि जेपीसी की पहली मीटिंग में ये हो गया था। अब आंध्र प्रदेश के अंदर मुस्लिम पॉपुलेशन सब्सटेंशियल है, बिहार के अंदर मुस्लिम पॉपुलेशन सब्सटेंशियल है, और चंद्रबाबू नायडू मुस्लिम वोट्स बहुत ज़्यादा पाते हैं, नीतीश कुमार भी बहुत ज़्यादा पाते हैं। और क्योंकि नीतीश कुमार मुस्लिम वोट पाते हैं, इसीलिए नीतीश कुमार अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं तो वो जीत जाता है, और अगर आरजेडी के साथ जाते हैं तो वो जीत जाता है, क्योंकि मुस्लिम वोट नीतीश कुमार को वोट देते हैं। उन्हें यह अंतर नहीं पड़ता कि वो चाहे भारतीय जनता पार्टी के साथ रहें, चाहे आरजेडी के साथ रहें, लेकिन वो अपना सेकुलर भूमिका को बनाए के रखेंगे। यह चंद्रबाबू नायडू के साथ है, ये नीतीश कुमार के साथ है। लेकिन अब हुआ क्या कि जमाते इस्लामी ने खुला चैलेंज कर दिया है चंद्रबाबू नायडू को और नीतीश कुमार को कि अगर आपने वक्फ जेपीसी में या इसकी वोटिंग में किसी भी तरह से समर्थन किया भारतीय जनता पार्टी का तो हम आपका बिल्कुल साथ नहीं देंगे। तो अगर बिल्कुल पैरेलली डिवाइड हो गया, जहाँ पे अच्छी 20-25 परसेंट की पॉपुलेशन मुसलमानों की बिहार और आंध्र प्रदेश के अंदर है, अगर वो जो नीतीश कुमार के साथ और चंद्रबाबू नायडू के साथ रहती है, अगर वो अपोजिशन के साथ चली जाएगी तो चंद्रबाबू नायडू का भी राजनीतिक जीवन खत्म हो जाएगा और नीतीश कुमार का भी राजनीतिक जीवन खत्म हो जाएगा। तो जो सोचा था कि वक्फ बिल के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी फ़ायदा उठाएगी, अगर उनके सहयोगी जिनके बैसाखियों पे उनकी सरकार चल रही है, अगर चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार वक्फ बिल की वजह से एक 20 परसेंट वोट बैंक के द्वारा यह बताया जाता है कि अगर आप समर्थन करेंगे तो हम आपका समर्थन नहीं करेंगे तो ये फोर्स कर रहे हैं उनको कि आप जो ये दिल्ली की सरकार है, मोदी जी की सरकार है, इससे अपना समर्थन वापस लीजिए, लेकिन वक्फ का बिल पास नहीं होना चाहिए। तो जो एक योजना लाई गई थी वक्फ की कि गलतफहमी पैदा की जाएगी, हिंदू मुसलमान बटेंगे तो कटेंगे के मुहावरे को फ़ायदा उठाया जाएगा, उससे अब लग रहा है कि नुकसान हो रहा है और अब समझ में नहीं आ रहा है इसको निकलें या उगलें, क्या करें इसके बारे में, ये भारतीय जनता पार्टी का, क्योंकि ये जरांगे पाटिल का दांव भी बड़ा खतरनाक है, इसको खेलना महायुति के लिए मुश्किल हो रहा है। और जो ये वक्फ बिल का मामला है, ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि इसको अगर करते हैं तो सरकार गिर जाती है, क्योंकि चंद्रबाबू नायडू नीतीश कुमार समर्थन वापस लेते हैं, और नहीं करते हैं तो हिंदुओं को जवाब क्या देंगे। तो अब ये जो जेपीसी की अगली मीटिंग होगी उसमें और आनंद आएगा देखने में कि मीटिंग के अंदर प्रोसीडिंग्स क्या होती हैं और चंद्रबाबू नायडू, नीतीश कुमार, लेकिन ये सब कुछ डिपेंडेंट है महाराष्ट्र के इलेक्शन में। अगर महाराष्ट्र इलेक्शन में महाविकास आघाड़ी जीती, अगर राजीव अग्रवाल साहब चुनाव आयुक्त बहुत ज्यादा बेईमानी नहीं करा पाए तो महाविकास आघाड़ी जीत जाएगी और उसके बाद मोदी जी की सरकार बहुत दिन रहने वाली नहीं है। लेकिन अगर राजीव अग्रवाल साहब अपने कार्य प्रणाली में सफल हो गए, जिसकी मुझे संभावना कम लगती है, तब फिर देश के अंदर लोकतंत्र और संविधान को खत्म होने में समय नहीं लगेगा। नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।
नमस्ते। Public India के सारे दर्शकों का अभिवादन। आपसे एक आग्रह है और इसीलिए मैं व्यक्तिगत रूप से आपसे आग्रह कर रहा हूँ, 16-17 नवंबर 2024 को Lucknow के मोती महल लॉन में Awadh Conclave का आयोजन किया जा रहा है। आग्रह यह है कि Awadh Conclave को सफलतापूर्वक आयोजन के लिए धन की आवश्यकता है। हम लोग पहले इसको करते रहे हैं, दूसरे नाम से करते रहे हैं, Awadh Conclave, लोकमत सम्मान इत्यादि इत्यादि नाम से। लेकिन इस बार अलग अलग विषयों पर डिस्कशन होगा, देश के अपने अपने स्पेशलिस्ट आएंगे और इन सब के लिए मैं एक क्यूआर कोड आपको दे रहा हूँ, इससे आप ब्रोशर डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं क्या रूपरेखा है। लेकिन आपसे फिर से एक बार अपील है कि इस आयोजन को सफल बनाने के लिए थोड़ी आर्थिक मदद करें। बहुत बहुत धन्यवाद।